नमशकार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर मैं आपका दोस्त फिराजिरु आपिले की स्वास्तेवर्दिक जानकारी को लेकर आज हम बात करें कि मुह में बार बार पानी आने के कारण और उसको उपाएक के बारे में कि आपके भी मुह में पानी अधिक आता है यदि हाँ तो इसमें कोई भी डरने की बात नहीं है क्योंकि यह परशानी बहुत से लोगों के साथ होती है इसके अलावा आपके मुह में जब भी आप खाना खाते हैं तो लार गरंतियां उस खाने को अच्छे से चबाने में आपक प्रिशान करती है और इसके बहुत से कारण हो सकते हैं जैसे कि जो जो लोग कंधय के बल सोते हैं उन्हें परशानी होती है क्योंकि पीट के बल सोने से लार आपके गले में चली जातीanych इसके साथ रहिघ्च के औरोगी साइनिस इंफैक्षन के कारण गले में इलर्जी होने के कारण लार गरंतों में सूजन के कारण आपको ये परशानी हो सकती है लेकिन ये ऐसे कोई गंभीर समस्या नहीं है जिसके कारण आपको बीमारी हो सकती है लेकिन इसका ज्यादा आने के कारण कई बार आपको दूसरों के समने असहज मैसूस हो सकता है इसके लिए एक तो आपके मुह में की सफाइज का खास ध्यान रखना पड़ा है तो आइए जानते हैं यागर आपको ये समस्या है तो इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं आप किस प्रकार इस प्रशानी सिरहत मिल सकती है मुह में लार बनने के जो कारण है दोस्तो अधिक गरम वा मिठी चीज जोगा सिवन करते हैं, तो इसके कारण आपके मुह में लार अधिक बनती है, जिसके कारण आपके मुह में अधिक पानी आने के समस्य शुरू हो जाती है, या फिर लार ग्रंतियों में सोजन के कारण, व्यक्ति के गले में तीन लार ग्रंतियों होती है, यादि कभी उनमें से एक में भी किसी में सोजन आ जाती है तो इसके कारण भी आपके मुह में अधिक पानी आने लगता है या फिर मुह में छाले होने के कारण भी लार अधिक बनने लगती है जिसके कारण आपको मुह में पानी आने के समस्या खड़ी हो जाती है अगर आप अपने मुह की साफ सफाही नहीं रखते हैं तो इसके भी कारण भी आपके मुह से पानी निकलने लगता है इसलिए आपको नियमित बुरुष कुला अधी जरूर करना चाहिए अगर कोई व्यक्ति रैबिज की समस्या से पीडित है तो इसके कारण भी उसके मुह में पानी अधिक काने की समस्या हो सकती है तो आप मुह में सास लेते हैं इसके कारण भी आपके मुह में लार अधिक बनती है और यह समस्या रात को सोते से में अधिक परशान करती है क्योंकि मुझ से पानी अधिक मातरा में निकलता है तो आप जानते हैं कुछ घ्रेलोव उपायों के बारे में जिनकी सहाइता से आप इस समझे से निजात पा सकते हैं इसके लिगे अप तुलसी के 2-3 पते ले और उन्हें अच्छे से दो ले उसके बद अच्छे सेमने चबाएं उसके बद एक गिलास पानी करें दिन में दो से तीन बर इस उपायो करें आपको इस परशानी से रहात मिल जाएगी या फिर फिटकड़ी के पानी का استعمुल करें दिन में 2-3 बार फिटकड़ी के पानी को अच्छे से उबाल ले%. और इस पानी को गुर्णग्रा रहने पर दिन में 2-3 बार उस पानी से कुला करें आपको इस मसर निजात पाने मदद मिलेगी. अगर आपका अधिक मसाले वाले गरम भोजन करते हैं तो कई बार उसे पचाने में आपको समय लग सकता है जिसके कारण आपकी मुझ में लार बनने लगती है इस लार इससे बचने के लिए आपको हलके हार का सेवन करना चाहिए और ऐसा हार लेना चाहिए जिससे असने से पड़े अगर आपको इस पर इंफेक्शन और बिमारी कारण यह समस्या है तो आपको से अंदेखना करते हो डॉक्टर से राए लेने चाहिए ताकि आपको इस मस्या से रहात पाने मदद मिल सके तो दोस्तों यह थे कुछ कारण जिसके वज़े से आपको मुझ में लार बन लिए नमस्का धन्यवाद